हेलो एब्रीबडी वेलकाम तो आज हम इस वीडियो में बात करने बाले है कि आप अपने घर में ही बाजा जैसा फ्लोटिंग भीट कैसे तयार कर सकते हैं इसका पूरा का पूरा वीडिया आज हम इस वीडियो में आपको डिखाने बाले है तो फ्लोटिंग भीट बनने के लि बालती में डाल लेना है, तो सबसे पहले हम सोर्षों की खोली है उसे बालती में डाल लेते है, तो यह जो सोर्षों की खोली है, यह हमने एक बालती में डाल लिया है, अब हम क्या करेंगे, इस बालती में पानी डाल देंगे, यहाँ पर हम पानी दल रहे हैं और इसे हम पुरे एक राथ के लिए राख देंगे मतलब कम से कम से लेकर आत ग़ंटे तक आपको एसे फीगो के राखना है एक शरणो के खली को ताकि यह जो शरणो की खली है इसे आपको बाकी जितने भी इंग्रिडियन है उसके साथ मिक्स क तो बाकि अगर मिरक्स को राखने दायरिक लिम्ट सबस्क्राइब को इसे को में प्लम करका जाए हैus लिए और में थे छाननी को शीमित को प्रूटिंग तो फ्लोटिंग फीद निकाली केशन कुछ यह हमें शुखाना पालकिक शुका सबासों निए और ने मिदेक बेदाता हमी पीद शीमित करना थे और एक ऐसा बरत्न ले लेंगे लिखे के इस बरत्न में जो पानी है ओ इसमें जाएगा और इस पानी है इसका भी काम है ओ किसकाम में युज़ होगा ओ हम बाद में बताएंगे तो सबसे पहले यह हम कर लेते हैं कि अब कापड़े के मदद से एसे अब जितना पानी हो सके वो निकल ले उतना है अच्छा है मतलब आप देख सकते है यह हमारा जो शर्षो की खली था उसको हमने थोड़ा उसका पानी निकल लिया है तो यह थोड़ा इस थेप का हो गया और यह जो पानी यह ना इसे हमने राग दिया है अभी यह है आपका सर्शों की खली जिससे आप जो पानी है ना उसको बहार निकल के ले लिया है यह सर्शों की खली है और यह जो सर्शों की खली से जो पानी अपने निकला है यह पानी आप डाइरेक्ट अपने तलाब में दाल सकते हैं क्योंकि इसमें फैर बहुत करेगा तो प्रोब्लेम हो सकता है अगर आपका तलाब का पानी थीक है साफ है तो आप इसे तलाब में डाल सकते है फैत के लिए अभी हम बाट करते हैं कि यह जो फ्लोटिंग फीड है यह आप कैसे बना सकते हैं सबसे पहले आपको क्या ले लेना है सर्सों की खली यह देख स सब्सक्राइदbn है और शर्सों की खली है कितने कितने मात्रा में लेना है हम ने बादे में हम नेुब पहला खिज्ञा था मश्ortsव में अदि तो उसे चमसे आपको मतलबं ले लेना हैं अभी क्याकां है आपको ये दोनों तीग कर लेना है ग्र cm कि शर्चोगी ख़ीम पर भीगा हुआ है तो इसमें थोड़ा पानी है तो यह मेरा अघर पाणी ज़रूरत परने तो आप पानी ले सकते हैं थोड़ा भर अभी इसके उपर आप ले लीजिए थोड़ा सा आता मैं यहां पर थोड़ा सा आता ले रहा हूँ अब बहुत जादा नहीं लेना चाहिए आता थोड़ा ले लोगे तो भी हो जाएगा और साथी चाद आपको ले लेना है गोबर है यह सब कितना लेना यह पहले ही मैं उस वीडियो में बता शुका हूँ उस वीडियो का लिंक आपको डिस्कृप्व्रीं में भी मिल जाएगा तब हम तो यह अफ्क्री से आप मिक्स करे ले अब ज्यसे की आप देह सेकते हैं यह पूरी तरा किसे मिक्स हो चुका है अभी आपको क्या करना है आपको शीप अभी मसली का दाना है जो फ्लोटिंग फी देए उसका साइज देना है तो इसके लिए आप क्या कर चकते हैं इसे ले और सोता-सोता लाद्डू बना ले और यह सुखाने के लिए राग दे यह ही है दाना है इसको पानी में दलेंगे तो आप देख सकते हैं यह तेरने लगेगा अब यह दाना तलाब में दलने के लिए बिलकुल मतलब रेदी है प्रवस्याओ